दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि फैक्ट्री रीसेट से अगर आपका स्मार्टफोन डिलीट हो चुका है, आपका कंटेंट डिलीट हो चुका है, आपके फ़ोटोज़ डिलीट हो चुके हैं, तो उन्हें वापस कैसे लाएं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं कि फैक्ट्री रीसेट से डिलीट हुए डेटास को, फ़ोटोज़ को, वीडियोज़ को कैसे वापस लाया जाता है। तो चलिए इसके लिए गाइस आपको अपने स्मार्टफोन पर जाना है और सेटिंग्स के अंदर जाना होगा। सेटिंग्स को जैसे ही आप ओपन करेंगे कुछ इस टाइप की आपके सामने मेनूज आएगी। यहाँ से आपको स्क्रॉल अप करना है। यहाँ आपके सामने एक ऑप्शन आएगा अकाउंट्स एंड बैकअप का। अकाउंट एंड बैकअप वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। अकाउंट एंड बैकअप वाले ऑप्शन पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे पास कुछ इस टाइप के ऑप्शन यहाँ पर शो होंगे। इसके अंदर दोस्तों एक ऑप्शन हमें यहाँ पर आता है बैकअप डेटा का। उसके नीचे एक ऑप्शन आ रहा है गूगल ड्राइव में बैकअप डेटा। गूगल ड्राइव के वाले ऑप्शन पर हमें जाना है क्योंकि अब आपको अपने फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ को रिकवर करना है तो वो गूगल ड्राइव के अंदर ही मिलेंगे आपको। इस पर स्क्रॉल अप करना है। यहाँ आपके सामने एक ऑप्शन आएगा फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ का। काफ़ी ऑप्शन आ रहे हैं। फर्स्ट में ऐप्स का आ रहा है, photos, videos, S M S and M M S, call history, काफ़ी ऑप्शन है। लेकिन हमें फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ को ही रिकवर करना है तो हमें फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ पर जाना है। फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ पर हम जैसे ही ओपन क्लिक करेंगे यहाँ पर हमारे पास कुछ इस टाइप का ओपन आ गया है। यहाँ पर हम हाई क्वालिटी जो ओरिजिनल बैकअप है वो बैकअप यहाँ पर देख लेंगे, हमारा जो बैकअप आएगा। और यहाँ से देखिए दोस्तों आपका जितना भी फ़ोटो जो है उसको लेना है तो मैनेज स्टोरेज पर आपको क्लिक करना है और मैनेज स्टोरेज पर जाने के बाद आपको अपने स्मार्टफोन को इंटरनेट से कनेक्ट करना होगा। फर्स्ट टाइम मैं अपने जो स्मार्टफोन है उस स्मार्टफोन को हमारे वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेता हूँ। वाईफाई से हम जैसे ही कनेक्ट करेंगे उसके बाद हम इसे यहाँ पर रिफ्रेश के लिए डालेंगे। उसके बाद में हमारे यहाँ पर देखिए नेटवर्क आ चुका है और यहाँ पर आ चुके हैं हमारे फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ जो कि सारी की सारी यहाँ पर हमें शो हो जाती है। और इनको मैं देख सकता हूँ यहाँ ब्लर वाले जो फ़ोटोज़ है वो आ जाएंगे, अदर ऐप्स के शॉट आ जाएंगे, सभी यहाँ पर सेपरेट दिए हुए हैं। अब हमें इनमें से जो भी फ़ोटोज़ आपको लेना है, जैसे आप जाएंगे photos and large photos and videos पर तो यहाँ आपके फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ आपकी आ जाएगी, जितनी भी पुरानी सारी के सारी फ़ोटोज़ वीडियोज़ आ जाएगी मेरी। लगभग ये देख सकते हो आप 2012 के जो फ़ोटोज़ मतलब 2022 के जो फ़ोटोज़ वीडियोज़ है वो सारी यहाँ पर शो हो रही है। जैसी आप चाहो वैसे यहाँ से फ़ोटोज़ वीडियोज़ को ले सकते हो। इस टाइप से अगर आपके फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ डिलीट हो चुकी है वो भी फैक्ट्री रीसेट के कारण, तो उन्हें आप दोस्तों यहाँ से रिकवर कर पाएंगे। I hope guys आपको ये मेथड पसंद आया हो एंड अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching this video.